नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन में धन का क्या महत्व है यह किसी से भी छिपा हुआ नहीं है। धन के अभाव में कोई भी व्यक्ति खुश नहीं रह सकता। यह मात्र कहने की बात है कि धन ही जीवन में सब कुछ नहीं होता है, या धन से हम खुशियां और रिश्तों को नहीं खरीद सकते। वास्तव में धन सब कुछ तो नहीं, लेकिन बहुत कुछ होता है। धन से खुशियां तो नहीं खरीद सकते, लेकिन धन पास में होने से खुशियां भी अपने आप ही खींची चली आती है। यदि जीवन में धन का महत्व नहीं होता तो फिर क्यों लोग धन को कमाने के लिए रात दिन एक कर देते हैं। दोस्तों, धन की कामना हर कोई करता है, हर कोई धनवान बनने के सपने देखता है और हर किसी को एक सुख सुविधा से भरपूर जीवन की आकांक्षा होती है। यह जीवन का एक कटु सत्य है कि जिसकी जेब में पैसा होता है उसकी मुट्ठी में दुनिया होती है और गरीब के साथ कोई नहीं होता है। इसलिए सारा जमाना माँ लक्ष्मी जी की आराधना करता है और धन संपत्ति की कामना करता है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी हर किसी पर आसानी से प्रसन्न नहीं होती है। माँ लक्ष्मी जी को खुश करना बड़ा ही मुश्किल काम है, लेकिन जिस पर माँ लक्ष्मी जी की कृपा हो जाती है वह कभी दुखी नहीं रहता है। माँ लक्ष्मी अपने हर सच्चे भक्त पर किसी न किसी दिन अपनी कृपा जरूर करती है और हमारे भक्ति से प्रसन्न होकर हमारे घर में रहने भी आती है। और माँ लक्ष्मी जब भी हमारे घर में आती है तो आने से पहले कुछ ऐसे संकेत देती है जिनसे हमें पहले ही समझ में आ जाता है कि अब हमारे घर में माँ लक्ष्मी निवास करने आने वाली है। हमारे दुख और दरिद्रता के दिन अब समाप्त होने वाले हैं, क्योंकि शास्त्रों में बताए गए ये संकेत अत्यंत शुभ और भाग्यशाली माने गए हैं। ये साक्षात माँ लक्ष्मी के आगमन के संकेत माने जाते हैं। अगर आपको भी ऐसे संकेत मिले तो आप भी समझ जाइए कि माँ लक्ष्मी की कृपा अब आप पर बरसने वाली है। तो आइए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक लाइक करना ना भूले। पहला संकेत, काले रंग की चींटियां। चींटियां काले तथा लाल दोनों रंगों की होती है। इसमें घर में लाल चींटियों का होना अशुभ माना गया है, जबकि काली चींटियां अत्यंत शुभ होती है और बिल्कुल भी हानिकारक नहीं होती। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काले रंग की चींटियों को माँ लक्ष्मी का रूप माना जाता है। घर में यदि अचानक काले रंग की चींटियां गोल आकार वर्तुल में घूमती नजर आए तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। यह माँ लक्ष्मी जी के घर में आगमन का संकेत है। इसलिए काली चींटियां दिखाई दे तो उन पर हल्दी कुमकुम चढ़ाए और प्रणाम करे। उन्हें खाने के लिए आटा और शक्कर दे। ऐसा करने से आपको कर्ज से मुक्ति मिलती है और घर में धन की बढ़त होती है। काली चींटियों को झाड़ू से घर के बाहर बिल्कुल भी ना निकाले। दूसरा लक्षण, चींटियों की तरह छिपकली को भी माँ लक्ष्मी जी का ही प्रतीक माना जाता है। घर में यदि अचानक तीन छिपकलियां एक ही स्थान पर दिखाई दे तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। ये माँ लक्ष्मी जी के आगमन का संकेत है। यदि छिपकलियां एक दूसरे का पीछा करती हुई दिखाई देती है तो ऐसा माना जाता है कि यह घर की उन्नति का संकेत है। दीपावली के दिन तुलसी के पौधे में छिपकली का दिखाई देना अत्यंत शुभ माना जाता है। यह हमें भरपूर धन मिलने का संकेत है। इसलिए किसी विशेष अवसर पर यदि छिपकली दिखाई दे तो उस पर कुमकुम और चावल अवश्य चढ़ाए। तीसरा संकेत, पक्षियों द्वारा। दोस्तों, शास्त्र में कुछ पक्षियों का हमारे घर में या घर के आसपास रहना अशुभ माना गया है तो वही कुछ पक्षियों के रहने से घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई चिड़िया आकर घोंसला बनाती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। यह माँ लक्ष्मी के आने का संकेत है। इसलिए अगर आपके घर में कोई चिड़िया घोंसला बनाती है तो उसे भूल से भी तोड़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि आपके जीवन में आने वाले अपार धन का संकेत है। इसके विपरीत यदि बाज कौवे जैसे पक्षी अचानक बार बार आने लगे तो यह अत्यंत अशुभ संकेत माना जाता है। लक्ष्मी जी के वाहन उल्लू भी दिखाई देना शुभ संकेत माना गया है। चौथी बात, शंख की ध्वनि। यदि आपको दिन के किसी भी समय या मुख्यतः सुबह और शाम को नित्य शंख की ध्वनि सुनाई देती है तो यह अत्यंत शुभ माना जाता है। इसका अर्थ यह है कि माँ लक्ष्मी आप पर प्रसन्न है और जल्द ही आपके घर और जीवन में प्रवेश करने वाली है, जिससे आपका आर्थिक संकट दूर होकर जीवन में सुख समृद्धि आने वाली है। पांचवी बात, यदि आपके दाहिने हाथ की हथेली में लगातार खुजली हो रही है तो यह भी धन प्राप्ति का शुभ संकेत है। माँ लक्ष्मी जी आपसे प्रसन्न होकर आपकी हर मनोकामना पूर्ण करने वाली है। छठी बात, जैसे कि हम जानते हैं, हमारे सपने भी हमें लगातार कुछ न कुछ संकेत देते रहते हैं। इसी तरह यदि हमें धन लाभ होने वाला है तो माँ लक्ष्मी जी इसका संकेत हमें सपने में दे देती है। यदि हम सपने में बार बार झाड़ू, घड़ा, सांप, नेवला या उल्लू देखते हैं तो निश्चित ही हमें निकट भविष्य में धन लाभ होने वाला है। हम यदि वास्तव में भी नेवले को देखते हैं, घर के बाहर निकलते ही किसी को झाड़ू लगाते हैं और साफ़ सफ़ाई करते देख लेते हैं तो यह भी एक प्रकार का शुभ योग होता है और माँ लक्ष्मी जी के आगमन का भी संकेत है। तो दोस्तों, ये थे कुछ संकेत जो हमें बताते हैं कि घर में माँ लक्ष्मी जी आने वाली है। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।